फाइनली चमक गई अक्षे कुमार की किस्मत और बॉक्स ओफिस पर गूंजने लगी है अक्षे की दहार क्योंकि अक्षे की राम सेतु ने बॉक्स ओफिस पर कमाल धमाल बवाल कर दिया है इस बार अक्षे ने जमकर फिल्म के लिए पसलिया बहाया है क्योंकि ओपनिंग दे की कमाई के मामले में अक्षे ने अपनी ही फिल्मों को पचार दिया है जी हां राम सेतु में पहले दिन बॉक्स ओफिस पर 15 करोड रुपे से ज़ादा की कमाई की है कहा जा रहा है कि विकेंड में राम सेतु के कलेक्शन का आंकडा और बढ़ेगा जी हां फिल्म को पॉजिटिव वर्ड ओफ माउथ खूब मिल रहा है जिस वज़े से सोचल मेडिया पर राम सेतु को धासु रिव्यू मिल रहे है फैंस इस फिल्म को अक्शे की सबसे बहतरिन फिल्मों में से एक मान रहे है राम सेतु की कमाई का आंकडा सामने आने के बाद इसे अक्शे की इस साल ओपनिंग डे पर सबसे ज़ादा कमाई करने वाली फिल्म कहा जा रहा है लगातार फ्राप होने के बाद अक्षे कुमार की मेहनत इस साल के एंड तक रंग ले आई है फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर जबर्दस्त गदर मचाते हुए 15 करोड का बॉक्स ओफिस कलेशन कर लिया है हाला की रिपोर्ट के अनुसार राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार और सेंट्रल इंडिया के राज्यों में बड़े पैमाने पर राम सेतु को अच्छा रेस्पॉन्स मिल रहा है box office india.com की रिपोर्ट के अनुसार, राम सेतु ने 15 करोड की ओपनिंग करके साल 2022 में हिंदी बेल्ट फिल्म के लिए दूसरी बेल्ट फिल्म बन गई है पहली हाइस्ट कमाई करने वाली फिल्म भ्रमास्तु पार्ट वर्ण शिवा है जो 9 सितंबर को हिंदी और कई भाशाओं में रिलीज हुई थी इतना ही नहीं, राम सेतु ने पहले दिन की कमाई के मामले में बच्चन पांडे और समराध प्रित्वी लाज और रक्षा बंधन को पीछे छोड़ दिया है ऐसे में बच्चन पांडे ने पहले दिन जहां 13 करोड रुपे की कमाई की थी वहीं समराध पृत्वी राज 10 करोड का कलेक्शन ही कर पाई थी और फर्स्ट डे रक्षा बंधन का कलेक्शन महज 8 करोड रुपे था हाला कि इस बार अक्षन ने अपनी फिल्म राम सेतु को ना के बराबर ही प्रोमोट किया है फिल्म को लेकर कोई मीडिया इंट्रक्शन नहीं किया ना ही किसी रियालिटी शो में गए लेकिन अक्षे ने इससे पहले अपनी बागी की फिल्मों का जम कर प्रोमोशन भी किया था फिर भी इस साल की तीनों फिल्म में फ्लॉप हो गए आपको ये भी बता दें कि मार्च में रिलीज हुई बच्चन पांडे फ्लॉप साबित हुई थी 180 करोड की बजट में ये फिल्म अपनी बजट तक भी नहीं निकाल पाई थी फिर जून में आई समराट पृत्विराज से सबको बहुत उमीदे थी लेकिन ये भी बॉक्स ओफिस पर धड़ाम हो गई 300 करोड के बजट की फिल्म के फ्लॉप होने का ठिकरा भी मेकर्स ने अक्षे की सिर पर ही फोड़ दिया था इसके बाद इसके लोग बजट के फिल्म रक्षा बंधन भी 11 अगस्त को रिलीज हुई जो कि बॉक्स ओफिस पर कोई कमाल नहीं दिखा पाई हाला के OTT पर रिलीज हुई उनकी फिल्म कट्टिकली को अच्छा रेश्पॉंस मिला था 100 करोड के बजट में इस फिल्म के राइट से मेकर्स ने 125 करोड रुपे भी कमाई की थी Bollywood की लेटिस न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्स्क्राइब करे हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवूद को And yes, don't forget to press the bell icon ता कि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफोमेशन आप बिल्कुल भी मिस्ना कर पाएं